नमस्कार BA first year music vocal M L S U. Topic है संगीत की सामान्य जानकारी। इससे पहले वीडियोज़ में भी हमने संगीत सामान्य जानकारी दी थी बीए प्रथम वर्ष के स्टूडेंट्स के लिए। तो हम इस वीडियो में जानेंगे थाट, राग और राग की जाति। अब थाट क्या है? तो थाट ये समूह का नाम होता है, जिसको थाट, ठाट या मेल कह सकते हैं। जैसे बहुत सारे एक समूह बहुत सारी वस्तुएँ हो सकती है तो वस्तुओं के पहचान के लिए समूह बनाए जाते हैं। जैसे बहुत सारी वस्तुएँ तो उनकी एक पहचान, कुछ एक दूसरे से मिलती जुलती वस्तुओं को हम एक ग्रुप में रख देंगे, दूसरियों को दूसरे ग्रुप में, ऐसे। तो संगीत में भी क्या है ना, बहुत सारी रागें हैं, जैसे डेढ़ दो सौ, ढाई सौ, इतने कुछ रागें प्रचलित हैं। तो उत्तर हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में जो पंडित भातखंडे जी के अनुसार चलती है, उन्हीं की पद्धति को हम फॉलो करते हैं। तो इन सब रागों को, इनमें वैसे तो विभिन्नता भी होती है, सबका अलग अलग गुणधर्म होता है, अपनी जाति होती है, अपनी पहचान होती है, लेकिन बहुत सारे रागों में कुछ न कुछ कहीं थोड़ी बहुत समानता होती है। तो एक समानता वाले रागों को अलग ग्रुप में, दूसरी समानता वाले रागों को दूसरे ग्रुप में, तो ऐसे करके ये दो सौ ढाई सौ जितने भी हम रागें प्रचलित हैं उनका ग्रुप बनाते हैं तो हम दस ग्रुप बन जाते हैं इनके। तो इनको हम ठाट कहते हैं। तो ऐसे ही दस हैं। कल्याण थाट, खमास थाट, आसावरी थाट, बिलावल थाट, पूर्वी थाट, तोड़ी थाट, भैरवी थाट, भैरव थाट, मारवा थाट और काफ़ी थाट। तो इनकी पहचान क्या है कि <clears throat> हम इनके इनमें थाट में सात सुरों का होना परम आवश्यक होता है, लेकिन हम आठवां सुर सा रख लेते हैं, जैसे ये मध्य सप्तक का षड्ज है और ये तार सप्तक है, तो इसका दुगुना होता है। जैसे सारे गामा पदनी, उसके बाद वापस पदनी के बाद तार सप्तक शुरू हो जाएगा, तो उसका तार सप्तक का पहला सुर सा ले लेते हैं, जो मध्य सप्तक सा का जस्ट दुगुना होता है। तो कल थाटों में आरोह अवरोह नहीं होता है, सिर्फ आरोह क्रम में हम लिखते हैं। <clears throat> तो ये ऐसे लिख लिए, सभी को ऐसे लिख लिए, आठ आठ सुर लिख लिए इनके। तो कल्याण थाट की पहचान बस यही है कि इसमें मध्यम तीव्र होता है, बाकी स्वर शुद्ध होते हैं। तो ये कल्याण थाट की पहचान है। और यही कल्याण थाट नाम से राग भी है, या कल्याण राग या यमन राग कहते हैं। इसको कल्याण थाट का आश्रय राग भी कहा जाता है। आश्रय राग से तात्पर्य ये है कि प्रसिद्ध राग जो राग तो क्योंकि काफ़ी समय से प्रचलित है, थाट तो अभी डेढ़ दो सौ साल सौ सौ डेढ़ सौ सालों का इतिहास है ठाटों का तो लेकिन राग तो इससे भी प्राचीन है। तो प्रसिद्ध रागों के नाम से हम रागों का नाम ठाट को भी दे देते हैं। तो वो उस थाट का आश्रय राग हो जाता है। जैसे कल्याण राग का नाम नाम से कल्याण थाट बना दिया तो इस थाट का आश्रय राग हो क्या हो गया? कल्याण राग। तो ऐसे खमाज थाट का आश्रय राग खमाज राग, आसावरी थाट का आश्रय राग आसावरी राग, बिलावल थाट का ऐसे ऐसे इन सब का वो चलता है। तो अब अच्छा खमाज थाट की क्या पहचान है? इसमें नी कोमल होता है, चाहे मंद्र मध्य तार, पहचान कोई सी भी हो, सुर कोई सी भी हो, लेकिन इसकी क्या पहचान? खमाज थाट की नी कोमल, बाकी स्वर शुद्ध आएँगे। आसावरी थाट, आसावरी थाट का ग, ध और नी, ये कोमल। अवस्था कोई से मंद्र मध्य तार, उससे कोई नहीं है, वो गाते बजाते टाइम ध्यान रखना है। बाकी ग, ध, नी ये और बाकी स्वर शुद्ध, मतलब ग ध नी जिसमें कोमल है तो आसावरी थाट है। बिलावल थाट, बिलावल थाट में सारे स्वर शुद्ध होते हैं, ये बिलावल थाट की पहचान है। और संगीत के प्रारंभिक विद्यार्थियों को इसी थाट को या इसी थाट से संबंधित बिलावल राग जो इसका आश्रय राग है <clears throat> उसी को गाया बजाया जाता है और उसी से अलंकार तैयार करवाए जाते हैं। तो प्रारंभिक विद्यार्थियों के लिए बिलावल थाट से संबंधित राग सीखना सबसे उचित होता है। पूर्वी थाट, इसमें रे, रे ध कोमल है और म तीव्र है। रे ध कोमल, म तीव्र ये और बाकी स्वर शुद्ध। पूर्वी थाट की पहचान तोड़ी में रे, ग, ध कोमल और म तीव्र, ये तोड़ी थाट की पहचान है। भैरवी थाट की रे, ग, ध, नी, रे ग ध नी कोमल, बाकी शुद्ध, ये भैरवी थाट की पहचान है। और भैरव की रे और ध कोमल, ये भैरव थाट की पहचान है। मारवा थाट की रे कोमल, रे कोमल और म तीव्र, ये मारवा थाट की पहचान है। काफी थाट में ग और नी कोमल, तो ये थाट की पहचान है। अब राग काफी राग भी होता है, तो रागों में स्वरों की संख्या सात की जगह पाँच भी हो सकती है, छः भी हो सकती है, या आरोह में पाँच, अवरोह में छः या सात, कुछ भी हो सकता है, पाँच से कम होता नहीं है। तो वो राग की अपनी पर्सनल दुनिया होती है, लेकिन उस राग को देखने से हमें पता चल जाता है कि यार ये फलाने वैसे आश्रय राग तो लगभग लगभग मिलते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आश्रय राग, जिस थाट का आश्रय राग है तो उस थाट के संपूर्ण स्वर मिले, उनकी कंडीशन अलग हो सकती है, बस उस थाट को, राग को देखने उस थाट की पहचान ज़रूर हो जाती है। तो ये हो गए थाट और राग की सामान्य जानकारी। अब।